नमस्कार, आज है 21 नवंबर 2024। आज के current affairs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, भारत कैरिकॉम शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है, जिसका आंसर आपको आने वाले सवालों में मिलने वाला है। चलिए current affairs शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल जो कि हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे भी है, भारत कैरिकॉम शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया और इसका आयोजन कहाँ हुआ था? गुयाना में हुआ था। ठीक है, अब देखो इस, इस पूरे इस पिक्चर में आप देख पा रहे होंगे ये हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं, इसमें बारबाडोस के प्रधानमंत्री हैं और ये बारबाडोस हैं और कुछ ऐसे देश हैं जो कैरेबियन आइलैंड के देश थे, उन सब ने मिलकर मतलब एक पूरा एक, अ, आयोजन हुआ था, है ना। और इस बार जो ये आयोजन था ये दूसरा था, मतलब दूसरा सम्मेलन था ये कैरिकॉम शिखर सम्मेलन का। और तीसरे के लिए नरेंद्र मोदी ने बोला है कि हम भारत में आयोजित करेंगे, है ना, ऐसा मतलब स-, सहमति बन सकती है या अगला हो सकता है। तो ये कहाँ हुआ था? जॉर्ज टाउन में हुआ था। जॉर्ज टाउन कहाँ है? गुयाना में है। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग। हाल ही में किस देश द्वारा नया परमाणु सिद्धांत प्रस्तुत किया गया है? देखो ये परमाणु सिद्धांत का सीधी सी मतलब है कि पहले उसका कुछ और विचार थे, जैसे, अ, इस देश का नाम है रूस, पहले इसके ऊपर चर्चा करते हैं। देखो रूस का पे-, रूस के जो <clears throat> प्रिंसिपल था या फिर जिसे हम बोल सकते हैं जो उसका सिद्धांत था कि यार हम किसी दूसरे ऐसे, अ, राज्य पर या देश पर अटैक नहीं करेंगे जो न्यूक्लियर स्टेट नहीं है, या यूँ कहूँ मैं कि जिसके पास परमाणु बम नहीं है। बट हुआ क्या है कि अभी, अ, न, रूस की और यूक्रेन की बहुत लड़ाई चल रही है। अब क्या हो रहा है, यूक्रेन जो है, यूक्रेन ने with the help of America या मैं यूँ कहूँ नाटो के जो दूस-, दूसरे देश हैं, इनकी मदद से क्या कर रहा है, वो अपने आप को डेवलप कर रहा है यूक्रेन। ठीक है, वो न्यूक्लियर स्टेट बनने की ओर अग्रसर है। तो इसने मतलब एक सा, अ, रूस ने ऐसा, अ, अमेंडमेंट कर लिया है अपने सिद्धांत में, या फिर जो कहूँ कि जो न्यूक्लियर वेपन इस्तेमाल करने की जो पॉलिसी थी, नीति थी, उसमें सुधार किया है। बोले नहीं, अगर कोई दूसरा देश जो किसी अन्य देश की मदद से भी हमारे ऊपर अटैक करेगा तो हम भी उसके ऊपर पहले अटैक कर सकते हैं, ऐसा इसका मानना है। तो रूस है जिसने अभी ये न्यूक्लियर, अ, चेंज किया है, मतलब अपना पॉलिसी चेंज की है। अब रूस को थोड़ा सा देख लीजिए एक बार। देखो रूस की सीमा देखिए इधर फिनलैंड से लगती है, तो यहाँ से शुरू करें हम तो ये फिनलैंड होता है जिसके साथ सीमा लगती है रूस की। ठीक है, ये जो है एस्टोनिया है, लातविया है, इधर आप देखोगे तो बेलारूस है, उसके साथ सीमा लगती है, इधर ये यूक्रेन। ये सबसे बड़ा जो है अभी करंट में लड़ाई चल रही है, लगभग 3 साल हो जाएंगे फरवरी में, तो यहीं पर पूरी लड़ाई चल रही है, है ना। अ, रूस की राजधानी जो है मॉस्को है, याद कीजिएगा, मतलब क्षेत्रफल की दृष्टि से रूस दुनिया का सबसे बड़ा, अ, देश है। अब ये इसको देखो ऐसे कर सकते हो आप कि दुनिया के सबसे बड़े देश जो होते हैं क्षेत्रफल, एक बार देख लीजिए कैसे याद करना है। रूक, चीन, अब आया भारत। देखो इस, इस तरीके से आप पूरे के पूरे जो भी देश हैं वो याद रख सकते हो। कैसे याद कर सकते हैं? रुक चीन, अब आया भारत। तो वो सबसे बड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा क्या है? रूस है। दूसरा क्या बन जाएगा? कनाडा। कनाडा जो है दूसरा, का से कनाडा बना लीजिए। और तीसरे नंबर पर किसको रखना है अपने को? तो आपने बहुत प्यारा सा जवाब दिया है चीन, क्योंकि क्लियर दिख रहा है आपको। चीन दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा देश है। आ, छोटा आ है ये, और छोटा आ से क्या बना लेंगे हम यहाँ पर? अमेरिका बना लेंगे, ठीक है। तो अमेरिका बन जाएगा दुनिया का चौथा सबसे बड़ा देश जो है अमेरिका है। बा से हम क्या बना लेंगे? ब्राजील को बना लेंगे, ब्राजील। तो ब्राजील हो जाएगा हमारा पांचवा देश, ठीक। अब आया एक ऐसा वर्ड देखिए जो बड़ा आ से शुरू होता है, तो ऑस्ट्रेलिया में बड़ा आ आता है और लास्ट के वर्ड पे फोकस करेंगे तो या हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया, तो वो हो जाएगा दुनिया का छठा सबसे बड़ा देश। और and the last one is India. India जो है या भारत जो है वो सातवां बड़ा देश है। तो कैसे याद कर लोगे आप? रुक चीन अब आया भारत। सबसे बड़ा देश कौन सा है? वेरी गुड, है ना। और भारत कौन से नंबर पर होता है? सातवें नंबर पर होता है। एक, एक और फैक्ट बताऊं आपको मैं कि पूरे वर्ल्ड के जितना भी क्षेत्रफल होता है इसका 2.4% जो क्षेत्रफल होता है वो भारत के पास होता है, पूरी दुनिया के क्षेत्रफल का, है ना। और आपको पता है अच्छे से कितना क्षेत्रफल है भारत का? बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है भारत का, ये बात याद रखिएगा। चलिए अगले सवाल की ओर प्रस्थान करते हैं। अभी देखो ये रूस के बारे में एक, एक फैक्ट और बताऊं मैं आपको। रूस जो है वो यूरोप का भी हिस्सा है और एशिया का भी हिस्सा है, मतलब दोनों कॉन्टिनेंट में ये आता है। अगर आप देखोगे तो इधर कजाकिस्तान से लगा हुआ है, इधर मंगोलिया से लगा हुआ है, नीचे की ओर इधर ये चाइना से लगा हुआ है, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं हम अगले सवाल की ओर। <clears throat> विश्व मत्स्य पालन दिवस कब मनाया जाता है? और इसका सही, सही जवाब क्या है? 21 नवंबर को मनाने की परंपरा शुरू होने वाली है भाई साहब। वर्ल्ड फिशरीज डे होता है twenty first November. India's blue transformations, ये एक थीम है इस बार की, India's blue transformation strengthening small scale and sustainable fisheries. तो ये इस थीम के साथ 21 नवंबर को वर्ल्ड फिशरीज डे अर्थात मत्स्य पालन दिवस मनाया जा रहा है। क्या आप मुझे एक सवाल का जवाब दे सकते हो? मछली पालन, मछली पालन है ना को क्या कहा जाता है? मछली पालन को क्या कहा जाता है? कौन सा इस बताइए क्या कहते हैं मछली पालन को, बताना है आपको, ठीक है। जिस प्रकार से अलग-अलग इस साइंस की जो स्ट्रीम और चीज़ें होती हैं उसमें बताना है आपको। कौन सा <clears throat> निम्न में से किस देश द्वारा नरेंद्र मोदी को अपने देश का सर्वोच्च सम्मान दिया गया है? अभी देखो नरेंद्र मोदी जो है वो यात्रा पर गए हुए हैं, जिसमें जितने भी कैरेबियन नेशन हैं या फिर साउथ अमेरिका है, अभी घूम रहे हैं नरेंद्र मोदी। तो <clears throat> क्यों घूम रहे हैं? क्योंकि जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन में पार्टिसिपेट करने के लिए वो गए हुए हैं। और इस बार जी ट्वेंटी का जो आयोजन किया जा रहा है। कौन से देश में आयोजन हो रहा है? ब्राजील में, ठीक है, ब्राजील में। तो नरेंद्र मोदी उधर ही घूम रहे हैं भाई साहब। तो डोमिनिकन रिपब्लिक ने भी बोला है कि भाई साहब हम क्या करेंगे, हमारे देश का सर्वश्रेष्ठ सम्मान देंगे। मतलब जैसे इंडिया का सबसे बेस्ट, या मैं यूँ कहूँ कि सर्वश्रेष्ठ सम्मान कौन सा है इंडिया का, तो आप बोलोगे सर भारत रत्न होता है। तो ऐसा हर देश का कोई ना कोई सा एक सम्मान होता है जो कि सबसे श्रेष्ठ होता है, या फिर यूँ कहूँ आपको कि बेस्ट होता है, मतलब उससे बड़ा कोई पुरस्कार है ही नहीं, ठीक है। तो ऐसा गुयाना भी बोला कि भैया हम भी क्या करेंगे, नरेंद्र मोदी को ये पुरस्कार दे रहे हैं। बारबाडोस बोल रहा है भाई साहब हम भी दे रहे हैं नरेंद्र मोदी को। इसका मतलब इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी इसका सही जवाब है। सभी देश बोल रहे हैं कि भाई साहब नरेंद्र मोदी जो हैं वो वर्ल्ड के लीडर हैं भैया, उभरते हुए लीडर हैं और सब लोग सम्मान भी कर रहे हैं, ऐसी बात नहीं है। तो थोड़ा सा एक बार और देखते हैं, कैरेबियन नेशन किसे कहा जाता है। अटलांटिक महासागर में कैरेबियन सागर में पड़े हुए सारे के सारे नेशन को कैरेबियन नेशन कहा जाता है, जिसमें क्यूबा आता है, इधर देखिए क्यूबा होता है, जमैका होता है, इधर हैती होता है, डोमिनिकन रिपब्लिक होता है, सेंट किट्स एंड नेविस होता है, एंटीगुआ एंड बारबुडा होता है, डोमिनिका होता है, Saint Lucia, Saint Vincent and the Grenadines होता है, बारबाडोस होता है, ग्रेनेडा होता है, ट्रिनिडाड एंड टोबैगो होते हैं। तो ऐसे करके ये पूरे के पूरे क्या है भाई साहब, ये कैरेबियन आइलैंड वाले देश है। चलिए आज का पांचवा सवाल देख रहे हैं हम लोग। निम्न में से किसके द्वारा मिस चार्म 2024 में भारत का प्रतिनिधित्व किया जाएगा? देखो अभी मिस चार्म होने वाला है, तो अभी क्या है, मिस चार्म इंडिया किसे चुना गया है, तो उन्हीं को चुना गया है जिनको हम भेजेंगे। कहाँ भेजेंगे इनको, कि जो ये टूर्नामेंट होगा मिस चार्म, वहाँ पर जाएंगी और इंडिया को रिप्रेजेंट करने वाली जो महिला है वो है शिवांगी दांगी। ये रहा उनका खूबसूरत सा फोटो, ये रही शिवांगी दांगी, सॉरी शिवांगी देसाई रही, जो इस बार क्या करने वाली है, मिस चार्म 2024 में इंडिया को रिप्रेजेंट करने वाली है। हाल ही में किस गांव को United Nation World Tourism Organization, ये डब्ल्यू टी ओ है, वर्ल्ड टूरिज्म के सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव के रूप में चुना गया है। सर्वश्रेष्ठ पर्यटन के गांव के रूप में चुना गया है भारत के छत्तीसगढ़ का ये एक क्या है भाई साहब, गांव है छत्तीसगढ़ के, और इसका नाम क्या है, धूड़ मारस। धूड़ मारस जो है छत्तीसगढ़ में है। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि जो ये संस्था है यूएन के अंडर में होती है, यूनाइटेड नेशन विश्व पर्यटन संघ, अर्थात world tourism organisation. World tourism organisation का हेडक्वार्टर कहाँ है, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, डब्ल्यू टी ओ है ना। ये ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन मत कर लीजिएगा, क्योंकि क्या है डब्ल्यू टी ओ एक वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन से भी चलता है, बट यहाँ पर हम टूरिज्म की बात कर रहे हैं। और भाई साहब टूरिज्म में स्पेन जाना, टोमेटो फेस्टिवल देखना, सांडों की लड़ाई देखना, स्पेन घूम के आना, ये सपना होता है। तो मैड्रिड चले जाओ आप, ठीक है। और हाँ जी, घूमना है तो फिर स्पेन जाना ही चाहिए, ठीक है, पैसे वैसे हो तुम्हारे पास तो। तो क्या है भाई साहब, मैड्रिड जो है ये क्या है, डब्ल्यू टी ओ का हेडक्वार्टर है। अब डब्ल्यू टी ओ की स्थापना कब हुई थी? 1975 में हुई थी। वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना 1975 में हुई थी, याद रखिएगा, ठीक है। अब आपसे एक सवाल और पूछेगा वो कि इस वक्त हेड कौन है, तो जुराब जो है इसके, है ना, याद रखिएगा जुराब, और उनका पूरा नाम तो थोड़ा सा डिफिकल्ट पड़ेगा आपको, ठीक है, पोलो कास्विली का नाम है पूरा, लेकिन जुराब से याद रख लीजिएगा जो हेड है वर्तमान में। और ये यूने पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन है इसका, यूएनओ है, ये यूएन के अंडर में काम करती है W T O, world tourism organisation. हाल ही में किसके द्वारा all living things environmental film festival अर्थात A L T E F F का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? एक फिल्म फेस्टिवल होने वाला है all living thing environmental film, और इसका ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है हमारे किसको नियुक्त किया गया है भैया, जैकी श्राफ को। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, जैकी श्राफ। और <clears throat> है ना, याद रखिएगा इस बात को, ये रहे जैकी श्राफ। और आज का अगला सवाल देखिएगा, <clears throat> हाल ही में किसे international mind international mind sports association का अध्यक्ष चुना गया है? ठीक है, तो आईएमएस का अध्यक्ष चुना गया है किसको, नंदन कुमार को, याद रखिएगा, ठीक है, नंदन कुमार। यहाँ पर मंदिर मंदिरा बेदी है, तो मंदिरा बेदी को कौन सा, पिकल बाल, पिकल बाल का इनको अध्यक्ष चुना गया था, या मैं यूँ कहूँ कि चेयरमैन चुना गया था। के संजय मूर्ति, के संजय मूर्ति क्या है, सीएजी, हमारे नेक्स्ट सीएजी कौन बनने वाले हैं, के संजय मूर्ति। हरभजन सिंह और शाइना अपना क्या, साइना मिर्जा, साइना सानिया मिर्जा, सॉरी सानिया, साइना नहीं, सानिया मिर्जा, सानिया मिर्जा और हरभजन सिंह को दुबई में स्पोर्ट्स का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। चलिए आज का नौवें सवाल की ओर प्रस्थान करते हैं। किस राज्य द्वारा 2026 में भारत की पहली नाइट सफारी की मेजबानी की जाएगी? और इसका सही जवाब जो है, देखो उत्तर प्रदेश तो कॉमन है, बट लखनऊ, उत्तर प्रदेश के लखनऊ क्या करेगा, 2026 में भारत की पहली नाइट सफारी का आयोजन करने जा रहा है। आज का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, हाल ही में किस कंपनी को लंदन में ग्रीन वर्ल्ड अवार्ड्स दिया गया है? ग्रीन वर्ल्ड अवार्ड दिया गया है, कहाँ दिया गया है? लंदन में। और वो भारत की कौन सी कंपनी है? कोल इंडिया है। याद कीजिएगा, कोल इंडिया से सवाल बन सकते हैं कि कोल इंडिया की स्थापना कब हुई थी? 1975 में। देखो 1975 में एनटीपीसी की स्थापना हुई थी, याद रखिएगा। NHPC national hydro power corporation and coal India, इन तीनों कंपनियों की स्थापना जो हुई थी वो कब हुई थी? 1975 में। 1975 डेट को याद करके रखना है सभी को। हेडक्वार्टर, कोल इंडिया का हेडक्वार्टर कहाँ मिलेगा? थोड़ा सा दिल्ली से बाहर निकलना पड़ेगा क्योंकि कोयला नहीं है ना, कोयला कहाँ मिलेगा? तो आपको पता है सर कोयला मिलेगा हमें नागपुर के पठार तरफ। तो हम क्या करते हैं, कोलकाता चलते हैं भाई साहब। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? कोलकाता में है। कोल इंडिया का हेडक्वार्टर ना, को से कोल ने को से कोलकाता, ऐसे याद कर सकते हो इसको आप, ठीक है। अब एक होगा चेयरमैन पूछेगा, कोल इंडिया का करंट में चेयरमैन कौन है? पीएम प्रसाद। पीएम प्रसाद जो है इसके चेयरमैन है करंट में कोल इंडिया के। तो ये थे आज के कुछ महत्वपूर्ण सवाल। आई होप आपको बहुत अच्छे लगे होंगे। Thank you, thank you very much for the discussion. Have a nice day. जय हिंद, जय भारत।